संदेशा है कि धन्द इंसान के बीच सांती प्रेम और वड़ावरी का संदेशा देना है लेकिन जो लोग धन्द के नाम पर पाखंड फैलाते हैं उस पाखंड के खिलाप लगने का इतिहास उस पाखंड के खिलाप लगने की संस्कृती इस देश में बहुत पुरानी है गविदास जी कभीर के साथी थे दोनों साथ में ही घुम घुम कर जंता के बीच में जाकर धर्म का विरोध नहीं करते थे पाखंड का विरोध करते थे धर्मता सहारा लेकर जो समाज में छुआ छूट फैलाई जाती है उसका विरोध करते थे जो उच नीच की विवस्था को तिकाहे रहने की कोशिश करते हैं उसका विरोध करते थे और उस पर वाट्सअप नहीं था तो वाट्सअप से मेसेज बारवर्ड कर देते हैं एसमेस भी नहीं था माइक्रोफॉन भी नहीं था अख़वार नहीं था टेलिविजन नहीं था रेडियो नहीं था घूम घूम करके पाखंड के खिलाफ लिख्टेट कभीर ने भी बरियक शांदार बात कही है कि कभीरा खराबजान में सबकी मांगे खैर ना के हुशे दोस् थाल खराबजान में सबकी मांगे खिलाफ बात कहीं थाल है कि तोस्चारब तोस्चार नहीं थाटाव सरफ्टेट के जिगा तोस्चार टाव कि अवल्च यैग बात कहीं था याल झाल झाल